क्या पढ़ रहे हैं Commerce पढ़ना चाते हैं कि Science पढ़ना चाते हैं कि यह Commerce छोड़ना चाते हैं समझ में नहीं आ रहे हैं इसमें क्या क्या दे दिया क्या अब हम डिसकस करने जा रहे हैं वीकॉम प्रोग्राम से मिस्टर फाइब के जो सेलेक्शन पेपर आए हैं उसमें से कौन कौन से पेपर आपको चूज करने हैं हम उसकी बात करेंगे तो देखें आपका सिंपल बात करें यहाँ पे भी 6-5 अब भगवान जाने मेरे जार चार सब्जेक्ट बहुत स्टेंडर बहुत अच्छा था मैक्समम 5 कर देते 7 सब्जेक्ट ले जाना कि कोई तुक नी था आपको वीकॉम में इतना जादा पढ़ा कि कुछ कर नहीं सकते वो क्योंकि आपको आगे की कोई गैरेंटी नहीं दे रहे कि आपकी नौकरी मिल करते थे जो बेटर था जादा बच्चे परिशान नहीं होते अब देखो यहां पर आपको अगेन देखोगे तो एक इंकम टेक्स और इसके साथ बिजनस एकनॉमिक्स और मैनेजमेंट अकाउंट यह तो कोर सब्जेक्ट है कोर सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है कि इसके अ यहां Commerce Organization Behavior है Financial Market and Institution है तो आपके पास यह दोनों सब्जेक्ट जो है Organization Behavior इसका भी आपको Study Material Market में मिल जाएगा Financial Market and Institution इसका भी Study Material Market में मिल जाएगा Better आपको मैं बताऊं कि किसका जादा और किसके जादा content आपको मिल सकते हैं वो मिल सकता Organization Behavior क्योंकि Honors के अंदर भी है और प्रोग्राम में भी है तो Publisher उसी Book को लेके जादा सा जादा देखता है जो की common हो और जादा सा जादा Market में वो Publish करके बेच पाए तो आपको यह option अप्शन दे दिये ना जितने आप पता नहीं क्या क्या सोच के इतना option दिया बगवान जाने Economics, Money and Banking दे दिया, Literature, English दे दिया, 20th century history दे दिया मतलब हम क्या पढ़ रहे हैं Commerce पढ़ना चाते हैं कि Science पढ़ना चाते हैं कि यह Commerce छोड़ना चाते हैं समझ में नहीं आ रहा है इसमें क्या क्या दे दिया, क्या आप आपके Commerce के फील्ड, Mathematics दे दिया, बहुत सारी चाज़े, Education, Language यह भर दिया है भाई आपके पास इसमें एकी option बनता है, सरिफ और सरिफ Economics, Money and Banking बात खतम ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, बाकी किसी subject के आपको study material नहीं मिलेंगे तो आप क्यूंकि Economics एक आप 12 से भी पढ़ते आ रहे हो, तो कहीं नहीं कहीं Link है, Money and Banking को आप अच्छे से जानते हो तो आप पेपर में कुछ कर पाओगे, बाकी आप भले ही कोई बोलता है, सर मेरा संस्कृत में बहुत अच्छा है, मेरा सर Economics एडवांस पता नहीं क्या डाल दिया ये, Education Language या English या सर मैं Political Science बहुत अच्छा मैं जानता हूँ, मैं करना चाता हूँ तो मेरे भाई, जब ही आप कर पाओगे न, जब आपको उससे related मिलेंगे study material, पेपर में questions आएगा, वहाँ blank बैठोगे तो नहीं न, पेपर देना ही होगा, तो इसके अंदर आपको option select करना चाहिए, money and banking, पेपर नंबर 6 की बात करें, तो 6 में आपको option मिल गया, एक मिल गया finance for everyone, इसका study material market में, जिसको लेना है, ले सकते हैं, जिसको नहीं लेना, और यह मेरे ख्यालना option, as per, जो आप previous से choose करते हुए आ रहे हो, उसके according मिलेगा हर किसी को, इसके बाद अगला है हमारा computer science, भईया, मत लेना computer science, क्योंकि देखो, वो चीजे लो, जो आपके काम और connected है, इसके बाद आपका है personality development and communication, तो एक बार को books इसकी market में है, और SOL की side पे भी इसकी book available है, तो उससे आप help ले सकते हो, कुछ बच्चे सोचेंगे semester 2 में personality नहीं, आपका सभी का same ही रहने वाला है book, फिर से IT tool नहीं लेना, तो मैं इसके अंदर आपको suggestion दूँगा, finance for everyone, अगर आ नहीं अच्छा लगता, तो simple सी बात है आप, ये ले लिजी आप, और personality and development जिससे common common चीज़ें वो पढ़ सकते हैं, और मेरे बोलने से, मेरे ये नहीं कि मैंने बोल दिया, आपको थोड़ा सा R&D करना है, और books section में जाना है, डियू के जहां से books को download करते हैं, आपको पता मैं उसके उपर भी discussion कर लूँगा, तो ये था हमारा B.com program का पूरा-पूरा paper selection, एक आपको money and banking लेना है, और एक में आपको organization behavior लेना है, इसमें personality development और digital market का मिल सकता है आपको, तो वो चीज़े लीजिएगा, ये रहेगा, ऐसा paper select ना कर ले, कि paper में जाएं, तो क्यूं जाएं क्यूं जाएं हम, हमारे पास ना study material है, ना कुछ है, तो लिखेंगे क्या हम, तो वो काम नहीं करना आपको paper के नाम पे, तो बस ये था semester 4, ऐसे में semester 3 का भी बता दूँगा, program honors का selection का आ चुका है, अब देखो मजे की बात देखो, आपका result नहीं आया, आपका admission नहीं हुआ, 3rd year में, लेकिन बोल रहे हैं, पहले paper भर दो, बाद में देखा जाएगा, आपका 3rd year का admission वो तो होता रहेगा, आप पहले ये भर लो, और पढ़ना चालू कर दो, कहना चाहते हैं भाई, पढ़ लो, नहीं तो 5th semester में आपका what लगने वाला है, इसे सबसे ये बोलना चाहते आपने आप में बहुत भारी है, और बाकी जो ये subjects मिलेना है, पहले आलतू-फालतू subject मिल जाते थे option में, पढ़ा, नहीं पढ़ा, चल दिये हो गया, लेकिन अब ये subjects भी ऐसे दिये हैं, जो कि पढ़ने वाले हैं, अब कुछ बच्चे कह रहे हैं, सर 5-6 subjects होंगे, तो 6 हो क्या देता है, वो totally DU के ओपर depend करता है, regular college के अंदर काफी सारे options change हो जाते हैं, तो regular वाले बच्चे तो अपना, like जैसे कि for example, वहाँ पे आपको auditing का भी एक अच्छा subject मिला हुआ था, लेकिन SL वालों ने नहीं दिया, तो regular का हर बच्चे का अपना अलग-अलग criteria set होता है, college वाले अपने according देते हैं, अपने professor के according देते हैं, जो available होते हैं, उस college के अंदर, तो मैं regular का, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाता के बताओं तो बताओं क्या, बाकी ये subjects है, इसमें से ये subjects रहेंगे better, जो आप select कर सकते हो, बाकी मैं एक बार ऐसा करूँगा, एक और एक को select करना है,